स्टूदेंट्स कैसे आम लोग उमीदें आप सब खेरियस होंगे आइम सहीदे कामन नदीम आइम यह बायॉलोजी टीचर फोर क्लास नाइन तूदेंट्स आज ची टॉपिक हम स्टॉडी करने जा रहे हैं वह रिमेनिंग टाइप है कंपाउंट टिशू की और हम डिसकॉस कर का इस्ट्रक्टर है इसकी क्या डैपनेशन है क्या रोल है और हम इसकी डाइग्रम भी देखेंगे तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ तुरन्ट्स आज हम स्टॉडि करने जा रहे हैं स्टॉव इंटुशीन को फ्लोईंटिशू ठिशू हैं स्टॉशं ऑपने पिछे लेक्चर में as compound or complex tissue तो हम देखते हैं वो टिशू जो के एक से ज्यादा टाइप ऑफ सेल से मिलकर बनते हैं वो क्या कहलाते हैं वो कहलाते हैं compound या पर complex tissue और हमने यह भी study किया था कि complex tissues की दो टाइप से जैसे के xylem और phloem xylem tissues को हमने detail में study किया था अपने पिछे लेक्टर में आज चो हम detail में study करेंगे वो है complex tissue की second type और वो है phloem tissue students अग्राम लोग phloem tissue को देखे के phloem tissue जो है वो उसको हम कैसे define कर सकते हैं तो हम कहते हैं कि phloem tissue is a complex tissue that is used to transport food throughout the plant body यानि ऐसा tissue जो के complex tissue है यानि more than one type of cells से मिलकर बना है और यह क्यों यूज होता है यह यूज होता है in the conduction of food यहां पर हम कह सकते ही in the transportation of food throughout the plant body यानि plant body के उन parts तक यह food को conduct करता है यह transport करता है जहां पर food मौजूद नहीं होता students अगा हम लोग phloem tissue की बात करें तो फ्लोइम टिशू दो टाइप्स के सेल से बना है लेकिन इसके structure पर जाने से पहले हम यह देख लेते हैं कि फ्लोइम टिशू एक ग्रीग वर्ट से originate वा था और उसका मतलब था बार्क क्योंकि हम यह देखते हैं कि trees में जो फ्लोइम टिशू है यह बनाते हैं innermost layer of the bark यानि हम यूं कह सकते हैं कि in trees the innermost layer in the bark is known as phloem यानि phloem में जो सबसे अंदर की तरफ layer होती है वो किस चीज से बनी होती है वो इन ही phloem tissue से बनी होती है जिसकी वदा से हम इसको नाम देते हैं फ्लोइम का और यह Greek word से origin हुआ था word और जिसका मतलब था बार्क यानि कि दरख की चाल स्टुडेंट्स अब हम देख लेते हैं phloem tissue का structure और हम ने देखते हैं कि phloem tissue दो में टाइपस और से मिलकर बनते हैं पहली टाइप सीव ट्यूप सेल्स या सीव ट्यूप और दूसरी टाइप है companion सेल्स स्टुएंट्स अगर हम लोग सीव ट्यूप सेल्स की बात करें तो यह लॉंग होते हैं इसकी इलावा लंबी क्या करते हैं long tubes बनाते हैं तो हम यह देक्थे मिन इजुड यह तो सेल सेAL से यह लूंग उते हैं इसके इलाबा इनकी एंड बाल कंप और यह आपस में जॉइन होते हैं और यह लंभी ट्यूप्ल Só Ger वो क्या बनाएंगे लोंग ट्यूप्स बनाएंगे इसके बाद हम यह देखते हैं कि अगर हम यह देखें कि यह जो सीव ट्यूप सेल्स हैं जब यह immature होते हैं तो इनके पास इनका अपना न्यूक्लियस भी मौजूद होते हैं और साथ साथ बहुत सारी और्गिनल्स भी इनके सेल्स में पाई जाती हैं लेकिन maturity पर यानि जब यह आगे फर्दर जो वो ग्रो करते जाते हैं जब यह बड़े हो जाते हैं तो उसके बाद हम देखते हैं maturity पर यह जो सेल्स जो होते हैं यह अपना न्यूक्लियस और बहुत सारी जो ओर्गिनल्स होते हैं वो क्या कर लेते हैं खो देते हैं जिसकी protein synthesize करता है यानि इसका मतलब यह हुआ कि यह companion cell जो है यह सीव ट्यूब सेल का एक बहुत ही अच्छा companion है यानि कि बहुत यह अच्छा दोस्त है कि जब maturity पर यह सीव ट्यूब सेल्स जो हैं यह अपना न्यूक्लियस और बहुत सारी ओर्गिनल्स जो हो लौस्ट कर देते है तो यह companion cells ही वो cells होते हैं जो कि क्या करते हैं इन सीव ट्यूब सेल्स के लिए protein बनाते हैं इसके लावा अगर हम लोग companion cells का structure देखे हैं तो हम यह देखते हैं कि यह companion cells जो हैं यह भी long होते हैं और ट्यूब की form में आपको नज़र आएंगे students अगर हम लोग यह देखें कि किस form में और किस mechanism के through जो food है वो transport होता है तो हम यह देखते हैं कि flowing tissues में यह food transport होता है और इस process को हम नाम देते हैं translocation का अब कौन सा mechanism use होता है इस translocation of food के लिए तो students हम यह देखते हैं कि इस के लिए mechanism use होता है pressure flow mechanism students pressure flow mechanism को discuss करने से पहले हम यह देख लेते हैं कि leaves में जो mesophyll cells होते हैं उन में synthesize होता है glucose और glucose किस process के through बनता है वह बनता है photosynthesis के process के through अब कुछ glucose तो हम यह देखते हैं कि कुछ glucose utilize हो जाता है plant के different parts वह उसको अपनी different activities में utilize कर लेते हैं लेकिन सुदेंस हम यह observe करते हैं कि कुछ जो glucose होता है वो बच जाता है और यह excess glucose जो के बच जाते है यह convert हो जाता है in the form of sucrose अब यह सुख्रोस जो है यह further जो parts होंगे plants के वहां पर जो हो इस्टोर होगी इस्टोर इस प्रेशर फ्लू mechanism को discuss करने से पहले मैंने आपको यह बताया के glucose synthesize होता है mesophyll cells में और mesophyll cells में जो glucose होता है उसमें से कुछ glucose utilize हो गया बाकी glucose सुक्रोस की फॉर्म में convert हो गया अब यह जो सुक्रोस है यह जो है यह यह conduct हो गा या transport होगा different parts of the plant में through flowing tissue और यह कौन से mechanism के थ्रू होगा यह होगा pressure flow mechanism के थ्रू transportation इस transportation को transportation का हमने नाम दिया अब हम देखते है pressure flow mechanism के लिए सबसे पहले आपको जो दो terms पता होने चाहिए एक source और एक sink हम यह देखते हैं के leaves जहां पर यह glucose synthesize हो रहे है इस leaf को हम कहेंगे source क्यूंकि students हम यह देखते हैं कि यह leaf source हम इनको क्यों कह रहे हैं क्योंकि leaves वो और्गन से जिन में के glucose synthesize हो रहे है और यह glucose convert होगा सुक्रोस में और यह further transport होगा through flowing tissues to other parts of the plant जिनको के हम नाम देंगे सिंक का यानि इसका मतलब यह हुआ कि source वो portion है यह वो और्गन है जहां पर glucose synthesize हो रहे है और excess में प्रेजंट है और सिंक वो और्गन से प्लांट पार्ट से जहां पर के glucose की कमी है और वहां पर glucose चाहिए तो हम यह देखते हैं कि अब क्या होगा कि जो मीजोफिल सेल से जहां पर यह glucose synthesize हुआ है और कनवर्ट हुआ है सुक्रोज की फॉर्म में वहां पर सल्यूट की concentration जाद है जिसकी वजासे हम यह देखते हैं कि जायलम टिशू के थू वाटर जो यह वो एंटर होगा इन मीजोफिल सेल्स में जिसकी वाजा से यहां पर फूट और वाटर का एक प्रेशर बन जाएगा और इस प्रेशर की वजासे हम यह देखेंगे कि यह जो फूड है और यह जो वाटर है यह लीकुड या एक आप समझें मिक्स्टर की फॉर्म में या एक सैप की फॉर्म में जोए वह यह मूफ करेगा मीजोफिल सेल्से यह इसके बाद हम यह देखते हैं कि जब यह प्रेशर की तहट जोए यह एंटर होगा फ्लोइम टिशूस में और ट्रांस्लूकेट होगा यानि कि यह उन पार्ट की तरह मूफ करेगा जहां पर ग्लूकोस या सुख्रोस की कवी है अब हम देखते हैं यह फ्लोइम जो टिशू से यह ट्रांस्लूकेशन में हैल्प करेंगे इस सैब की या इस मिक्सर या सलूशन की जिसमें के वाटर भी है और और ऑर्गैनिक माटीरियल या हम कहते हैं और गैनिक जो फूड है वो भी आपका इसी वाटर में जो यह यह मौजूद है हम दिखते हैं कि फ्लोइम टिशू की concentration कम है और फिर यह जो food है यह जो sap है यह source जो है निकला और source निकलने के पाज यह एंटर हुआ कहाँ पर flowym tissues में जहां पर हम यह def曲 Penges pressure की help message ज है यह move किया towards the snake और फिर यह बाकी parts सब्षक पढूचा जहां पर सुख्रोज की कमी इग थी तो यह mechanism था जिसके थूज़ ये ट्रांस लोकेशन होती है, फूट की थूआउट दे प्लांट बॉडी, तो आप लोग को इस पता चल गया, कि किस तरह किसी भी प्लांट के अंदर जोए फूट की ट्रांस्पोर्टेशन होती है, या कंड़क्शन होती है, और इस ट्रांस्पोर्टेशन या कंड़क्शन ओफूट को, हमने क्या नाम दिया ट्रांस्ट लोकेशन का, स्टुरेंट्स मुझे उमीद है, आज के लेक्चर के आपको समझ आगी होगी है, लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक छोटी सा कोईस्ट लूँगी, और आपको एक छोटी सी एक्टिविटी दूँगी करने के लिए, तो हम चलते हैं अपने कुईस्ट की तरफ, सबसे पहले जो मेरे पास कोईस्टन है, वो है डिफाइन फ्लोईम टिशू, तो फ्लोईम टिशू, आपके पास जोए फ्लोईम टिशू क्या है, तो यहाँ पर आपको पता है कि फ्लोईम टिशू किन दो सेल्स से, या किन दो मेन कॉंपोनेंट से मिलकर बना हुए, तो हम देखते हैं कि एक है सीव टूब सेल्स और दूसरा है कंपैनियन सेल्स, इसके बाद स्टुडेंट्स हमाई पास जो नेक्स कुस्टन है वो है, गिप रोल ओफ कंपैनियन सेल्स और यह बहुत ही इंपोर्टेंट शॉर्ट कुस्टन है, इक्जैम पॉइंट व्यूस है, क्योंकि हमें पते हैं कि इसके लिए सीव ट्यूब सेल्स के लिए और यह क्यों बनाते हैं इसका जो रीज़न है है वह मिए आपको बतायें, यह सीइब ट्यूब सेल्स मचेव होते हैं तो इस पक्नियुक्लिइस और बहुत सारेक ही स्ट्विज्ध 뻥 नहीं कर सकते जिसके वाइए आसे companion cells इनको protein जो है वो synthesize करके provide करते हैं इसके बाद हमाय पास्ट नेक्स question है वो क्या है what are seep tube cells तो आप लोग को पता होने चाहिए कि seep tube cells जो है यह long cells होते हैं इसके इलावा हम देखते हैं कि इन में end walls भी होती है और यह क्या करते हैं यह सब्सक्राइब होते हैं और यह long tubes की form में आपको नजर आते हैं इसके बाद स्टुडेंट्स आपको जो है वो यहां से long question भी आ सकता है और यह long question जो हो आया भी हुआ है तो आप लोग ने इस long question को कैसे attempt करना है और यह कैसे आप से पूशा जा सकते हैं तो मैं आपको बता देती हूं राइट नोट ओन फ्लोइम टिशू अगर से फ्लोइम टिशू पर नोट आएगा तो आप लोग कैसे इसको लिखेंगे सबसे पहले आप फ्लोइम टिशू की बारे में बताएंगे और इनकी explanation देंगे और एंड पर आप डाइग्रम बनाएंगे फ्लोइम टिशू की जिसको आप प्रॉपर ली लेवल भी करेंगे एक और जो लोग को से यहां से आ सकते वह मैंने आप दोगों को पिछले लेक्चर में भी बताया था कि राइट नोट क्मपाउंड टिशू तो आप लोगों क्या करना है कंपाउंडिशो को डिफाइन करने उसके बाद उसकी तो डो टाइप से जाइलम टिशू और फ्लोइम टिशू इन दोनों को explain करने और आप लोगों यह explanation जो यह वह है डिंग्स के साथ देनी है कि सबसे पहले आप जाइल एक्टिविटी आप लोग के लिए और वो एक्टिविटी यह है कि कुछ में पूछे जाने वाले जो कोस्टन से इनकी आपने रिटन प्रेक्टिस करनी है साथ आपने फ्लॉइम टिशू को लॉंग भाइस भी अटेम्ट करने और हैडिंग बना के आपने अटेम्ट करने और आप लोग की बहुत ही अच्छी प्रेक्टिस हो जाए किस चीस की एक्जाइम की प्रेपरेशन की ओर आप लोग के प्रेक्टिस हो जगी किस तरह लंग कु ona patat ऑप लुग किस तरह उसको अटेम्ट कर सकते हैं मुझे उमीद है कि आप लोग मेरी इंस्ट्रक्शन को जरूर फॉलो करेंगे इस्टूइंस आज हमने डिस्कॉस किया फ्लोइम टिशूस को हमने देखा कि फ्लोइम टिशूस किस तरहां कंड़क्ट करते हैं फूट को थ्रौट प्लांट बॉड़ी इसके साथ वहाइंड स्ट्रक्शर को बनाने में कौन-कौन से सेर्स हां užंते और हमने किन-किन इसके हैं की डिटेइल कुछ स्टड़ी किया हमने देखा सीव टूप सेल्स को और companion cells को students आप लोगों मैंने एक छोटी सी activity दी और वो activity क्या है कि आपने को इसकी रिटन प्रेक्टिस करनी है क्योंकि इस quiz में पूछे जाने वाले questions बोट पॉइंट व्यू से बहुत ही important है इसलिए आपने flowing tissue को long vice और short vice prepare कर लेना है ताके आने वाले वक्त में exam के preparation में आपको किसी किसम की difficulty का सामना ना करना पड़े उमीद है आज के लेक्चर के आपको समझा आगे होगी next lecture तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा और मुझे दौव में याद रखेगा अलाफिस